फतेलपूर यूपी जला सम्वागबता रिजवान उपदीन स्लग दगदी के साथ जोवारियों को किया पुलिस में गिरफतार अंक उत्तर प्रदेश फतेलपूर जिले में एक लंबे समय से जोवारियों का मकलजाल बच्छा हुआ था जिसको पुलिस में तो ने का काम किया लगातार पुलिस को मिल रही सूचना पुलिस की आखों के किरकेली बनी हुँ थी आखिरकार पुलिस अधीक्षक के मिल देश के अनुसार पुलिस में अपने मुख वीरों का मकलजाल पुलिस जिले में बच्छा रखा था ऐसे भी पुलिस अधीक्षक राजेश कुमार सिंग में बड़े-बड़े कुलासे करके फतेलपूर जनपद का गोरा अब बढ़ाया आज मुकबिर खास की सूचना प पुलिस अधीक्षक की मानी जाए तो उनका कहना है कि यह जनपद के लिए बहुत बड़ी काम्याबी है जिसका पुरा श्री पुरी पुरी पुलिस टीम और सोजी टीम को जाता है जिन्होंने मेहनत करके इन जवानों को घर पकड़ा और एक बड़ा निटवत का खुलासा क जुआ खिलते हुए जो अपरादी पकले गए हैं उनका एक लंबा अपरादी की तियास है जो में बुकी है सुनील कुमार उत्तम उसके उपर लगवग आठ या नौ मुकदमे दर्ज हैं 2014 से मुकदमे दर्ज हैं उसके उपर साभजनिक जुआ खिलाने के लिए और इसके ल जुआ है जहां पे एक जुआ संचालित किया जा रहा था पुलिस की टीम ने दविश दी इसमें मलवा आहुशाइन गज थाना और राधानगर थाने की फोर्स थी और डिवाई एसपी साब थे वो उसका नित्यत्रों कर लाएते इस सोजी टू की टीम थी सोजी टू की टीम के नित्यत्र में दविश दी गई और ग्यारा सातीर अपरादियों को पकड़ा गया है जो जुआ खेल लेते और चार अपरादी फरार हो गये हैं लगवग 2,68,990 रुपे वहां से जुए में बरामद हुआ है च्छै बाइके बरामद हुई है जिन पे दो बाइकों में एं पब्लिक एंब्लिंग एक्ट और 420, 466, 86, आधी धराओं में मुकदमा पंजिक्रित किया गया है अनविधिक करवाई की जाकर जुआ खेलते थे गया है इसी सुचना मिली है इनसे बाचिन इनसे जब प्रश्न जवाब सवाल किया इंप्रोगेशन किया गया तो यह पता च रहास की सुचना सटिक सुचना पर ही करवाई की गई